नमस्कार साथियों मैं मनीश पिवाल आप सभी का आपके अपने चैनल में तैय जिल से स्वागत और अभी नंदन करता हूँ मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी शांदार जबदस तो जिंदाबाद होंगे और आप सभी की कक्षा 11 की जो तैयारिया है वो काफी बहतर चल रही होगी उनी तैयारियों को और बैदरिन बनाने के लिए आज हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 11 की रानिति विज्ञान में रानितिक सिद्धान्त का अध्याय दोस्व, संतंतरता फ्रीडम और आज उसका है लेक्चर नुबर 3 तो चलिए जानते हैं कि आज की लेक्चर 3 में में क्या पड़ने हैं, आज हम बात करेंगे जो बॉक्स में दिया वा सरवराज है, उस सरवराज की बात करेंगे हुआ हमें परतिवंदो की आउशकता क्यों है क्योंकि last lecture में हमने कुछ बास समझी थी तो उससे link है यह और फिर बात करेंगे एक कुड बोक्स के topic की that is the उदारवाद या liberalism चलिए तो शुरू करते हैं आज की lecture को और आज हमारे सबसे पहले जो topic है वो है सवराज ये बच्चो एक ऐसा शब्द है जिसके लिए आप नहीं कह सकते कि सर आपने पहली बार सुना है इस शब्द को आपने कक्षा 10 में भी सुना होगा कहीं न कहीं नवी की इतिहास के नवी में तो नहीं जानते हैं इसी सवराज को भारती राजनितिक विचारों में संतंतरता की समानार थी अवधारना सवराज है तो अगर भारती राजनितिक विचारों में देखे हम इंडियन जो political विचार है उसमें देखे तो संतंतरता की समानार थी सौंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंतंत भी हमारा होना चाहिए हम हमारे इसाफ से शाषन चलाएंगे खुद के उपर खुद के इसाफ से शाषन चलाएंगे वही तो सवराज है और सवराज का अर्थ सव का साषन है मतलब खुद का साषन है भी हो सकता है और सव के उपर भी साषन हो सकता है मतलब खुद का साषन भी और खुद के उपर भी साशन भी, ठीक है, खुद के उपर भी साशन भी, मैं मेरे इसाब से अपने आपको चलाओंगा, अपने इसाब से मैं चलूँगा, भारत के संतंतता संगर्ष के संदर्ब में सवराज, राजनितिक और सवेधानिक इस्तर पर संतंतता की मांग है, और सा तो राज, राजनितिक और सवेधानिक इस्तर की मांग है, राजनितिक और सवेधानिक इस्तर की मतलब क्या है, कि जो राजनितिक जो चल रहा है, जो आपका, अंग्रेजों का साशन चल रहा है, वो साशन खतम होना चीए, ठीक है, और किसका साशन होना चीए, भारतियों का सा संसंतरता की मांग हो रही है कि या आप हमारे जो पॉलिटिकल बाउंटरिस है आप उनको छोड़ करके चाहिए हमारे देश में हम हमारा साविधान बनाएंगे और उसके साब से हम कानुन व्यस्ता को चलाएंगे और सामाजीक और सामुई के स्तर पर ये एक मुल्य भी है एक महतपूर नारा बन गया जिसने तिलक के परसीद खतन सवराज मेरा जनम सिद अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा को प्रेरित किया तो सवराज संतंतरता आंदोलन में एक महतपूर इस्तान रखता है ठीके अब जैसे हम तो ये मान सकते हैं कि सवराज और संतंतरता कही बही ना गई सिमिलर से हैं तो सवराज जो शब्द है ये संतंतरता आंदोलन में एक बड़ी भूमी का निभाता है और इसी पर तिलक जी का जो एक पसीद नारा है कि सवराज मेरा जनम सिद अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा ये बाल गंगादर तिलक जी है जिन्न पढ़ाओगा, पोर्ण सवराज की भावना चल रही थी, बाल गंगादर तिलग जी हैं, और बाकी जो नेता हैं, वो सवराज की बात कर रहे थे, उसके बाद 1929-1929 में एक ऐसी गटना होती है, उससे पहले गटना होती है, साइमन कमिशन वाली, आपको याद हो में कुछ बात याद इला रहे हो, तो go back Simon, go back Simon के नारे लगते हैं, साइमन कमिशन का विरोध क्यों हुआ, क्योंकि साइमन कमिशन भारत में सविधान की रूप रेका त्यार करने आया है, जो पहले कानून चल रहे थे, वो सही थे या गलत थे, उनको देखने के लिए आया, और विरोध इ वाइस रोए थे, जैसे कि मतलब जैसा आज परधानमन थी सबसे बड़ी पोस्ट है, उस समय वाइस रोए होगा करते हैं, तो वाइस रोए थे, उन्होंने एक गोशना करी, और वो यह कहा कि हम भारत को डॉमिनीन स्टेटस दे देंगे, डॉमिनीन स्टेटस का मतलब यह है कि भारत को हम आजाद कर देंगे, परन्तु नाम मातर के लिए भारत की जो हेड होगी, भारत का जो मुख्या होगा, वो वही होगा जो कि ब्रिटेन का राजा यारानी होगा, जो ब्रिटेन का मुख्या होगा, वही भारत का भी मुख्या होगा नाम मातर, वेसे उसका कोई बहुत बड़ा प्रभाव नहीं होता, सारे के सारे काम भारती समालता, भारत की सरकार, भारत की जनता ही समालती, परन्तु नाम मातर ब्रिटेन का राजा यारानी रहता, अगर वो विवस्ता अपना ली जाती तो आज राश्टपती का पद नहीं रहता, परधान मंत्री का परन्तु जो युवानेता थे जिसे जवालाल, नहरुजी, सुभास्चंद्र, बोश जी इन्होंने को लग नहीं है, ये बात तो बिल्गुल को लगते हैं, क्यों तुम्हारा क्यों हम नाम मातर का भी क्यों रखें भीया, हमें तो अब सवराज नहीं, अब पूर्ण सवराज चीए, इसलिए जब दिसंबर 1929 में लाहुर के दीवेशन में कहा जाता है, कि हम 26 जनुरी 1930 को हम एक प्रकार से आजादी का सर्जशन मनाएंगे, और पूर्ण सवराज की मांग हम सरकार से करेंगे, अब सवराज नहीं, अब पूर्ण सवराज की बात थी कि complete freedom, अब ये dominant status तो सवराज से पूर्ण सवराज तक की कहानी मैं आपको बता दी, सवराज का आश्य अपने उपर अपना राज भी है, सवराज की यही समझ गांदी के हिंद सवराज में परकट हुई, हिंद सवराज के शब्दों में जब हम स्वम पर साशन करना सीखते हैं, तब ही सवराज का आश्य सवराज का मतलब यह भी है, कि हम अपने उपर साशन करना शुरू करते हैं, हम अपने उपर अपने को कंट्रोल करना शुरू करते हैं, गांदी जी का जो हिंद सवराज एक किताब है, कब लिखी गई, 1909 के हिंद सवराज किताब में गांदी जी का कहना है कि जब हम स्वेंपर साशन करना सीखते हैं तभी सवराज है, मतलब हम खुद पर साशन करना सीख जाएं तभी सवराज है, अगर इसको आशन वहाशा में ले तो क्या है, कि मतलब जब हमारा खुद पर कंट्रोल हो, आज कल हमारा खुद पर कंट्रोल नहीं हो, हम दुनिया को क करने चलते आज खुद का कंट्रोल नहीं कभी छे बजे उठ रहा हूं गवी पंच बज बज़े करना हो हूं ठीक है ढूक्टर नहीं नहीं बटा फॉस फूद मत खाया करो फिर फोड खाने जाते हैं हमारा खुद पर कंट्रोल नहीं है हमारे जीप पर बिल्कुल भी कंट्रो तो वह क्या है? कि जब तक हम हम खुद के होपा eë can dole नहीँ कर सकते है तब तक सवराज नहीं है तो यहां पर बापू भी इही के बाट कहे रहा है कि सवराज का अर्थ यह है कि हम खुद को control करना सीख जाए आप जिसदिन ये सीख जाओ आपने सोचा नहीं वह कल से पांच बजे उठना है और डेली उठना और आप डेली पांच बजे उठना करके कसरत कर रहे हो घूम रहे हो पड़रो तो वो क्या हो गया? खुद पर धीरे-दीरे कंट्रोल आ गया यही बात भगवान श्रीक क्रिशन कहते हैं कि स्वेम पर विजे पाना ठीक है? मन को कंट्रोल करना है अरजुन मन को कंट्रोल करना सबसे बड़ी चीज़े यही भगवान पूद ने का कि पूरी दुनिया में विजे पाने से अच्छा है कि खुद पे विज़े पाओ, तो यह सवराजी तो है, कि खुद पे विज़े पा लेना और आंग सांग सूकी जी ने भी क्या कहा था, कि खुद को विज़े बनाना है, खुद पे विज़े पाना है, खुद के डर्ग को जीतना है सवराज के वाद संतंतरता नहीं ऐसी संस्ताव से मुक्ति भी है जो मनुश्य को उसी मनुश्य अदिकार भी नहीं दे तो ऐसी संस्ताओं से मुक्ति भी क्या है सवराज है इसी के आदार पर तो हम यह कहा थे कि अंग्रेजो तुम भारत छोड़ो क्योंकि तुमने हमें मनुश्य तैसे भी बंचीत कर दिया है तो मैं वो भी अधिकार नहीं दे रहा जो कि मनुश्य को देने चाहिए अब आते हैं हमें परतिबंदों की आवशक्ता क्यों है तो लास्ट लेक्चर में हम यह चीज समझ करके आये थे कि संतंतरता क्या है संतंतरता है भारी परतिबंदों का अभाव कि जब हमारे उपर कोई भारी परतिबंद ना हो हम बारे उपर किसी भी प्रकार का कोई दबाओ नहों बिना दबाओ के मैं निर्णे ले सकूँ वो सवंतंतरता है प्रंतु उसमें एक पहलू एक पॉइंट और जोड़ा गया कि सवंतंतरता में कम से कम सामाजिक अवरोध कम से कम अवरोध लगा करके उस व्यक्ति को करकेट को करते आथके is आज यह जानेगा कि हमें इन पर्तिवंदों नहीं रहे सकते हैं ठीकै तो आगर बिल्कुल ऐसा हो गया न जाहांपर कोई रेस्टिव्झन नहीं है कोई कंट्रोल नहीं तो हम वहाँ ऐसी दुनिया में भी हम लोग नहीं रह सकते हैं आज आपने कभी जानवरों को देखा है? समाज को सब्व्य बनाए रखने के लिए हमें कुछ नियों मों की जरूथ होती है कुछ प्रतिवंदों की जरूथ होती है अगर वो कुछ कानुनों कुछ नियम के साथ सब को संतंतरता दि जाएगी और और जा आज आप स्युक्सक्रामा कॉया हो नहीं होगा कोई कानुन व्यवस्ता नहीं होगा दे angled we're रोज हिंसा होती है, जगड़े होते हैं, लड़ाई जगड़े होते हैं, भेंकर वाला, खुन खराबा चलता रहता है, और आपको बोल तो जाओ बेटा, 10 दिन के लिए घूम कर क्या जो, जाओगे क्या, पूरी संतंत्रता है, कोई कानून नहीं, कोई काईदा नहीं, जाओग के लिए परतिसपर्दी हो सकते हैं, क्यों जबूरत है मैं परतिवंदो की, क्यों, क्योंकि उनके मत-मतांतर हो सकते हैं, मतलब मेरा जो विचार है, वो आपके विचार से में इच नहीं खाता है, तो भी हमारे बीच में हो सकता है, टकराव हो जाए, तो टकराव हो जाए, भईया, वहाँ पर कोई व्यवस्ता तो होनी चाहिए, कुछ रोक टोक तो होना चाहिए, मेरी महत्वकांश है, मेरी जो इच्छा है, और आपकी इच्छाओं में टकराव हो सकता है, मैं चाहता हूं कि निसाब सरकार को इस दिशाओं में ज्यादा पेसा खर्चा करना चाहिए इससे देश आगे बढ़ेगा, आपको नहीं नहीं, मनिसर गलत करें, इस दिशाओं में ज्यादा पेसा खर्चा करना चाहिए, तो देश आगे बढ़ेगा, तो हमारी इच्छाओं में, हमारी महत्वकांशाओं में टकराव हो सकता है, सिमित साधनों के लिए परतिस परदी हो सकते हैं, देखिए अब आप सभी को पता है हमारे पास जो संसादन है, वो लिमिटेड है, आज जल लिमिटेड है, जमीन लिमिटेड है, सब कुछीज़ा हाज हमारे पास लिमिटेड है, तो उसके लिए परतिस परदा भी हो सकती, competition भी हो सकता है, इसका एक छोटा सो धर मैं आपको बताता हूँ, आपने अगर कभी देखा हो, जिन इलाकों में पानी की बहुत कमी होती है, वहाँ पर चाहे पारशत की तरफ से, सरपंच की तरफ से क्या होता है, पानी के टेंकर जाते हैं, और जो वहाँ पानी के टेंकर होते हैं, तो आप सच में वहाँ पर इतनी पहंकर लड़ाई होती है, जो लेडिस, जो बच्चे, जो पूर्श सुवे तक हस करके बात कर रहे थे, मिल जो लुकर कर बात कर रहे थे, वो एक-एक पानी की बकेट बनने के लिए, एक-एक बाल्टी बनने के लिए लड़ परते हैं, और हटो भाएसाँ, मुझे भी एक बा प्रवादा नहीं है हम लड़ पड़ेंगे गुसे को मालेंगे यही बात महस्वकाइशाव के टक्राओं में होगी और यही बात सिमित साद्मों में होगी समाज में ऐसे में उबढ़ने के अनेक कारण हो सकते हैं और कुछ तो खुले संगश के रूप में भी व्यक्त हो सकते ह कि अदонों की बात सैम नहीं है हम एक दूसरे सीमत नहीं आ पि हे गलत बतारों सर साथ आप ये गलत बात है तो हम काफी पाइस हो सकती संग्त ऑसकsc券 किम लोग ऐसे मत हो सकते हैं जैसे चोणा सोगोडराण लोग पार्टियों को लेकर यगर कर ऊप समय को क्रकर कोंगरियों कॉंग्रेस ने बहुत अच्छा काम करें, कोई किसी policy को लेकर करके ऐसे हमेत हो सकता है, नहीं नी साब, सरकार ये policy लेकर करका ये एक नंबर policy, लखाए की policy, तो लड़ सकते हैं, आय सहमत होने के बहुत से reason हो सकते हैं, ठीक है, अब वो बहुत से reason जो हो सकते हैं, तो उनको control क के लिए हमें कुछ परतिवन्दों की आवशकता है, और कुछ ऐसे मेत हैं तो खुले संगश में आ जाती, लोग लड़ लेते हैं, जगड़े हो जाते हैं, ठीक है, हिंसा हो जाती है, हम चारो और छोटे बड़े कारणों पर लड़ने के लिए तयार लोगों को देखते हैं तो हम हमारे आस-पास में देखेंगे कि भूत से लोग तो बस तयार हैं कि लड़ ले, बस लड़ाई हो जाए, एक वा लड़ाई का मुका मिल जाए लड़नों में तो, जैसे कि सड़क पर गाड़ी चलाते हैं समय क्रोध, पार्किंग में जगे के लिए जगड़ा, जमीन मकान के लिए लड़ाई, किसी खास फिल्म को दिखाए जाने पर ऐसे में ती, जैसे अनेक मुद्ध संकर्ष हिंसा और कई बार जन्हानी ले जाते हैं, तो आप देखते हैं सड़क पर गाड़ी चलाते हैं समय क्रोध, और भिया पास में से निकाल और पागल होगी हो, मेर म में गाड़ी भेट थी, इस बात पर हम लोगों को लड़ते वे देख लेते हैं, पारकिंग वे जाए नहीं, यह आप गाड़ी में खड़ी करता हूँ, उन बातों पो लेकर के लड़ाई हो जाती है, जमीन और मकान के लिए लड़ाई हो जाती है, यह तो भारियों में हो ज तो फिल्मों को लेकर के भी विवाद हो जाता है, संगर्श हो जाता है, यह जो फिल्म है, यह फिल्म गलत दिखाया जारा है, कुछ कहते हैं नहीं, इस फिल्म में सच्चा ही दिखाया जाया है, तो फिल्मों को लेकर के भी क्या हो सकता है, विवाद हो सकता है, संगर्श हो और जन्द हानी का मतलब है, लョग मर जाते हैं या घायल हो जाते हैं, ये पार्किंग को लेकर तस्विरह दिखाईए, इसलिए हर समाज को हिंसा पर नियंतरन और विवाद के निप्टारे के लिए कोई लोग मर जाएंगे या जब लोग ही मर जाएंगे तो फिर क्या करोगे उस पार्किंग का, क्या करोगे उस फिलम का, क्या करोगे गाड़ी पे चलाने हैं, अलिए उस सडकों का, कोई काम नहीं आएगी, तो इसलिए सबसे पहले जरूरी क्या है उस हिंसा को रोगना, तो इस हि फोवशक्ता है कि हम कुछ परती बंद लगाए हम कुछ रोग्टोक Lahya कि हम यह देखो यह बोलना था यह नहीं बोलना यह गलत बात यह बोलोकर तो जयल पड़ेगा यहांपे यहां पर पार्किंग, यहां पर पार्किंग, इसके बाहर पार्किंग हुई, तो आपकी गाड़ी उठा ली जाएगी, ठीक है, चलते हैं, यहां भी गाड़ी किसने बढ़ी, एक्सिडेंट हुआ, पहले होस्पिटल पहुचा और ट्रीटमेंट करो, हाँ यह थे, उसका ट्र को उकसा है, और जब ऐसा करते हैं, तो उनका चुनावायों की तरफ से उनको निर्देश भी जारी होते हैं, उनकी केंपेंग रोग दी जाती कि अब आप भाशन नहीं देंगे, तो कुछ पर्तिवन लगाना जरूरी होता है, जब तक हम एक दूसरे के विचारों का सम्भा करें, और दूसरे पर अपने विचार थोपने का प्रयास न करें, तब तक हम आजादी के साथ और नियुनतम प्रतिवन्दों के साथ रहने में सक्षम रहेंगे, अब देखिए, एक दूसरे के विचारों का सम्भान करें, अगर मैं आपकी विचारों का सम्भान करूं, पर थोपने की कोशिश ना करो और आप अपने विचार मुझे पर थोपने की कोशिश ना करो तो ही हम लोग क्या है कम से कम परतिवन्दों के साथ एक साथ रह सकते आप भी मुझसे खुश हो मैं भी आप से खुश हो तो फिर किस बात का परतिवन फिर किस बात की रोग टोग अब देखिए अब अफरीका का उधारन लीजिए दक्षिन अफरीका का दक्षिन अफरीका ने गोरो ने लोगों ने क्या करा अपनी विचार धारा थोपने की कोशिश करे अपना परभुतो जमाने की कोशिश करे वो काले लोगों के विचारों से आज शेहमत थे, उनसे बिल्कुल सेटिसाइड नहीं थे, उनके विचारों को सिविकार नहीं करते थे, परनतु जब वहाँ पर लोगतांतिक देश की स्तापना हुई, और नेलसन मंडिला जी राश्टपती बने साविधान बना, तो क्या का गया, कि कोई भी वेक्टी दूसरे के विचार, एक दूसरे पर नहीं थोपेगा, हम सभी को एक दूसरे के विचारों से सेमत होना पड़ेगा, तो फिर क्या होँआ, कम से कम परतिबंद होगे, ठीक है, अब आप इस होस्पिटल में आप भी जा सकते हो, आप भी आवश्यक है, कानून एक हद तक जरूरी है, परन्तु लोगों की मानसिक्ता, लोगों के अंदर से भी वो भाव आना चाहिए कि अब बदलाओ का समय है, सरकार ने जाती व्यवस्ता को खतम करने के लिए, छुआ चूट को खतम करने के लिए, महिलाओं के खिलाफ हो रहे, अपरादों को कम करने के लिए, कितने कानून सरकार ने बनाएं, परन्तु क्या सिर्फ कानूनों से सब कुछ हो सकता, नहीं, हमें हमारी सोच बदल लिए होगी, हमें खुद में परिवर्तन लाना पड़ेगा, हमें सोसाइटी में लोगों को समझाना पड़े करें, भाई, ये कुछ नहीं होता, ये ऊच, नीच, महिला, पुरूष, ये भेधवाओं खतम करो, जब धीरे-धीर लोगों में सोसाइटी में चेंच आएगा, तो ओटोमेटिकली क्या होंगे, दीरे-धीरे परतिबंद कम हो जाएगे, अब आज की जो सोसाइटी है, हम जो यूआवर्ग है, वो हम नहीं देखते हैं, ये कौन सी कास्ट का ये महिला है, पुरूष है, ये कौन से धर्म का भेधवाओं नहीं करते हैं, तो अब धीरे-धीरे आने वाला समय क्या होगा, कि कम से कम परतिबंद होंगे, कम से कम restrictions लग हो जाएंगे, आदर्ष रूप में, एक मुक्त समाज में, हमें अपने विचारों को बनाय रखने, जीने के अपने तरीके विक्सित करने, और अपनी इच्छाओं का पालन करने में समर्थ होना चाहिए, आदर्ष रूप में, एक मुक्त समाज में, मुक्त समाज का मतलब यह, जहां पर कम से कम क्या हो, परतिबंद हो, तो उनमें अपने विचारों को बनाय रखने के लिए, जो मेरे विचार है, लेकिन ऐसे समाज के निर्माण के लिए, भी कुछ परतिबंदों के आवशक्ता होती है, तो जब आप आदर्ष रूप या आदर्ष समाज की बात करते हैं, तो वहाँ पर भी कुछ ना कुछ तो परतिबंदों के आवशक्ता होती है, कुछ ना कुछ restrictions, कुछ ना कुछ रोक टोक की तो आवशक्ता होती है मतलब society में अगर आप चाहते हैं कि आपके विचार बने रहे ठीक है परनतु ये तो गारंटी नहीं है कि आपके विचार सही है भारत के सविधान ने हमें कहा आपको अभिवक्ती की आजादी है आप अपने विचारों को express कर सकते हैं परनतु ध्यान रखना है कि आपकी अभिवक्ती के कारण किसी दूसरे की आजादी का हनन नहीं होना चीए आप कोई ऐसा भाषन नहीं देंगे जिसके कारण की दूसरे विक्तिया दूसरे समुदायों को ठेस पहुचे ऐसे भाषन नहीं आपको ऐसा भाषन नहीं देना जिससे कि राष्टर की एकता अखंडिता को खतरा हो ऐसा भाषन आपको नहीं देना आज जिसे एक मा अपने बच्चे को सुवह उठा करके, बच्चे रोता नहीं ममी, मुझे स्कूल नहीं जा ला है ममी, ममी मैं टूथपेस्ट नहीं करूगा ममी, तो ममी क्या करती है, दो थपड़ लगाती, चट, कट टूथपेस्ट, कल, चल जली-जली ना, चल इस्कूल जा अब वो क्या है वो रोग टोग वो मार किसलिए है बच्चे को बहतर होशे देने के लिए तो उसी परकार के समाज को सब ये लोगों को बहतर बनाने के लिए क्या जरूरी है कि कुछ रोग टोग कुछ पर्तिबंद हो यह क्या है सोसाइटी को दर्शाय क्या है कि यहां पर डॉक्टर वकील इंजनियर सब लोग है कम से कम यह जरूरी होती है कि हम विचार, विश्वास और मत के अंतरों को सिवकार करने के लिए तैयार रहे हैं तो यह हमें हमेशा होना चाहिए कि हम दूसरे के विचारों को भी सिवकार करें दूसरे के बात को भी सुने देखें मैं यह नहीं कहता हूँ कि जो आपके सामने बेठा है हमेशा वो विक्ति सही बोल रहा हूँ परन्तु इतनी कैपेसिटी आप अपने खुद में लेकर कर आईए कि जब तक वो बोल रहा है आपच्छे सा सुनिये और अगर आपको उसकी बात का जवाब है तो जवाब दीजिए कि सब यहाँ पर जो आप बोल रहे है यह गलत है मैं आपनी जो कहा है यह बात गलत है यह गलत है, मैं यह वाली बात यहां से इस point से cut करता हूँ और इसका मेरे पास यह proof है पर पहले उस वेक्ति की पूरी बात सुने और लगता है आपको कि नियसाब इस वेक्ति ने जो बात बोली है वो सच में मानने ही होगी है उसका विचार सच में बहुत बेतर है तो हमें मानना चाहिए हमें उस बात को मानना चाहिए, उसको accept करना चाहिए और उस पर अमल करना भी चाहिए कभी-कभी हमें लग सकता है कि हमारी परबल आस्ताओं के लिए जरूरी है कि हम उन सब का विरोध करें जो हमारे विचारों को खारिज करते हैं या उनसे अलग राये रखते हैं तो कभी कबार हमारी जो आस्ता होती है जहां पर हमारा विश्वास होता है या जिन पर हम ज़्यादा पसंद करते हैं तो हमें कभी वार ऐसा लगता है कि या हमें हमारी आस्ताओं को हमें हमारे विश्वास को उन सब को बनाय रखने के लिए कुछ चीजों का कुछ जिन्दों का विरोध करना ही पड़ेगा जो कि इन बातों को इन हमारे आस्ताओं को खारिज करते हैं या अलग राय रखते हैं हमें कुछ विचार या जिवन शेली आश्विकार ये अवांशित लग सकते हैं ऐसे स्थे में कुछ ऐसे कालूनी और राजनितिक प्रतिवंद होने चीए जिनसे ये सुनिचित हो सके कि एक समों के विचारों को दूसरे पर आरोपित किये बिना आपसी अंतरों पर चर्चा और वाद विवाद हो सके तो अब कुछ विचार ये जिवन शेली ऐसी हो सकती है जो कि हमें आश्विकार ये लगे हमें अच्छी नहीं लगे कि नहीं साब ये जो विचार ये कोई का विचार का विचार है आजसी विचार होना है नीचे आवानची तो ऐसे जिन विचारों को हम चाहते ही नहीं है या जिस जीवन शेली को हम चाहते ही नहीं है हो सकता है वो आजसी विचार हो तो आवांचितो प्रन्तु उन पर भी वाद विवाद करने के लिए, उन पर भी चर्चा करने के लिए कुछ कानूनी और राजनितिक परतिबंद होने चाहिए, तो अगर हम वाद विवाद करें, अगर हम चर्चा भी करें, तो वो भी कानूनी और राजनितिक परतिबंद के ताइरे में होनी चीए, यहाँ पर भी हमें पर्तिबंदों की ज़रोत है, यहाँ पर भी हमें कुछ सिमाओं की ज़रोत है, बत्तर स्थिति में हमें किसी के विचारों से एक रूप हो जाने के लिए बाद्य किया जा सकता है, और जब स्थिति बहुत ही जादा खराब हो जाए तो में विचारों से एक रूप हो जाने के लिए बाद्दी भी क्या जा सकता है कभी कोई कह सकता कि नी साब आपको ये विचार मानने ही पड़ेगा मानिये आप हमारे विचार को सिवकार करिए आप हमारे विचार को सिवकार ही करना पड़ेगा ऐसी स्थिति में हमें अपनी संतमत्ता को बचाने के लिए कानून के संद्रक्षन की और भी ज़्यादा जरुत हो जाती है और जब कोई व्यक्ति अपने विचार हम पर थोपने की कोशिश करता है हमें खुद के विचार मानने के लिए बाद्य करता है तो हम kोट है जा सकते हैं और Judge Uncle को कह सकते हैं Judge Uncle noodles देखो मुझे भारत के सविधानने 77 धर्द का अधिकार दे रहा है पर तो ये वेक्ति कहता है नहीं मेरे विचार मानो मेरी बात मानो हमारी जो बात है उसी बात को मानो कि नहीं हमारे न्याएपाली का है वो सब सही करतेगी वहाँ का दरवाजा हमाशा खुला रहता है और वहाँ का दरवाजा जब तक खुला है तब तक मन में विश्वास है और वो विश्वास क्यों है क्यों कि कानून का राज है तो कानून का राज और कानून का रायत क्या कहता है कि हर संतंतरता पर कुछ प्रतिवन्द जरूरी है अब जैसे कि शादी होती है किसी की या कोई भी फंक्शन होता है तो डीजे बसता है ठीक है धोलोल बसते हैं बेंटमेंट बसता है डांस वांस होता है स्वंतंतर्दा दीगे, बिल्कुल यह शादी जिवन में बार बार सोली होती है, ठीक है, विदेशों में तो वो भी बार बार में हो जाती है, ठीक है, मतलब इंडिया में है कि एक बार होती है, तो शादी बार बार नहीं होती है, बिल्कुल इंजोइमेंट होना चाहिए, डा तो सवंतंतता दी पर कुछ रोक लगा दिया आप हाला कि महत्पुर्ण सवाल ये पेचानने का है कि सवंतंतता पर कौन सा प्रतिबंद आवशक है और कौन सा नहीं तो सवाल वही है कि कौन सा प्रतिबंद आवशक है और कौन सा सही है और कौन सा नहीं कौन सी सत्ता ओचित्य पूर्वक ये कह सकती है कि क्या किया जा सकता और क्या नहीं और कौन सी सत्ता, कौन सी पावर, कौन सी सरकार ये कह सकती है ओचित्य पूर्वक तरीके से, सही तरीके से कह सकती है ये किया जाना चीए और ये नहीं किया जाना चीए और इसके लिए में क्या करना होगा हमें व्यक्ति को और समाज को समझना होगा कि व्यक्ति और समाज की क्या संरचना है उनकी व्यक्ति और समाज की संरचना को समझना होगा और उसी के बाद हम कह सकते हैं कि ये सही है या गलत है जैसे कि for example मैं आपको उधारन देता हूँ आज भारत में आप देखते हैं कि दलितों के लिए आदिवासी समुदाय के लिए पिछड़ जातियों के लिए आरक्षन की विवस्ता करीगी क्यों करीगे? क्योंकि इनका जो इतिहास है वो हजारों सालों से ये राकी वनचीत रहे है पिछड़े वरे तो कुछ लोगों को लग सकता है कि निसाबी जो विवस्ता है ये गलत है परन्तु उनको आगे लाने के लिए उनको जोडने के लिए कुछ थोड़ी संतन तक जो है वो एक्स्ट्रा दी गई आज महिलाओं के सुरक्षा के लिए कुछ कानून बनाए गए है या उनको कुछ विशेश प्रावधान दिये गए है तो हो सकता है कुछ लोगों को ऐसा लगता हो कि निसाबी गलत है परन्तु महिलाओं को बरावरी का अधिकार देने के लिए उनको मुख्य धारा में जोडने के लिए ऐसा काम करना जरूरी है तो हमें व्यक्ति और समाज को समझना जरूरी है आप अमेरिका में जाएंगे तो अमेरिका में जो आश्योयत लोग है उनके लिए कुछ विशेश प्रावधानों की बात है हम पढ़ेंगे अगले द्याह में पढ़ेंगे अफर्मेटि एक्षिन की बात करेंगे तो वहाँ पर कुछ विशेश प्रावधानों उनके लिए करेंगे अब वहाँ पर जाती की विवस्ता नहीं है लिंग के आधार पर ज्यादा डिफरेंस नहीं है फिर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर यह जो परतिबंद लगावा है वो सही है और यह परतिबंद जो लगावा है वो गलत है और क्या हमारे जिवन के कुछ शेत्रों कारी ऐसे हैं जिने सभी भाली परतिबंदों से मुक्त छोड़ दिया जाना चाहिए और क्या जिलोड में कुछ ऐसा शेत्र मातब कोई ऐसा एरिया जहां पर हमें कुछ काम करना हो या हमारे कोई ऐसा मुद्दा जिसमें बिल्कुल फ्री छोड़ देना चाहिए वहाँ पर तो कोई किसी भी परकार का सुन प्रतिबंद होना ही नहीं चाहिए ये भी सवाल है, देखिए, बोल नहीं रहा है, पूछ रही है अभी किताब, अभी बोल नहीं रही है, कोशन मांक में ध्यान रखेगा, पूछ रहा है कि क्या ऐसा होना चाहिए, कोई सा ऐसा एरिया है जिसमें बिल्कुल हमें आजाद छोड़ देना चाहिए, फिर बात करते ह उदारबाद की, एक विचार, उदारबाद, लिबरलिजम, अब इस से आपको सब्द से ही पता चल गया, उदारबाद, वाद ये तो जहां जहां पर लगता है, जहां जहां पर बिटा, आई एसम लगता है, या हिंदी में ये वाद लगता है, वो क्या दर्शाता है, ये व चीमिको दर्शाता है, जीसे हम कहते हैं गांदीवाद, तो गांदीजी के जो विचार थे, उनकी विचारों को मानने वाला, उसको पूरी परकी उदार वाद है, उदार का मतलब, लिबरल का मतलब आप क्या समझते हैं, बिल्कुल उदार, फिर कोई बात, ऐसा कर लो, खटोर नहीं है, खटोर नहीं है, जैसे आप देखते हैं कि कुछ लोगों के माता-पिता बहुत खटोर होते हैं, बच्चे उनके सामने बोल भी नहीं जी पापाजी, ठीक है, यहीं को, बहुत खटोर होते हैं, आठ बच गए, आठ पांच पर तो घर में आए, निकल घर से बाप, वो खटोर होते हैं, कुछ कोई बात नहीं है, कैसे लेट हो गया थे, कोई बात नहीं है, पापाजी मैं ये काम ऐसे करना चाता हूँ, हाँ, को वो उदार है liberal है आपने कुछ टीचर्स देख हूँए जो भौत खटोर होते authentik कूछ होते हैं साराज काम नहीं कर कोई बात भात देखल करना ना ठीक है आगे से दियान आखना ना पर अगे से ह臂साद नहीं होना उदारवाद की वाथ हम लोग कर रहे हैं जब हम कहते हैं कि उसके माता पिता बड़े उदार हैं तब हम अक्सर ये कहना चाहते हैं कि वे बड़े शेहन सील हैं शेहन सील का मतलब क्या है सेहन करने वाले हैं हर चीज को सेहन कर जाते हैं कोई बात नहीं चलो उदार होना और शेहन शिलता दोनों कही न कहीं साथ चल रही है लिबरल मतलब हाँ हम खटोर नहीं है तो खटोर नहीं है मतलब हम उदार है और उदार होने का मतलब क्या है हम शेहन सील है हमें शेहन शक्ती है किसी बात को सेहन करने की किसी दूसरे के विचारों को सुनने की और उन विचारों को सिविकार करने की एक राजनितिक विचारधारा के रूप में उदारवाद को शेहन सिलता के मुल्य के साथ जोड़कर देखा जा सकता है तो राजनितिक विचारधारा जो है एक जो पॉलिटिकल आइडियोलोजी जब हम लोग पढ़ते हैं तो इस उदारवाद को शेहन सिलता के मुल्य के साथ जोड़कर देखा जा सकता है अगर जब हम उदारवाद की बात करते हैं मतलब हम शेहनशिलता की भी बात कर रहे हैं वही व्यक्ति उदारवाद दी हो सकता है जो कि शेहनशिलता हो जो किसी चीज को शेहन करने की ताकत रख सकता हो कि हाँ सब कोई बात नहीं हो गया इट्स ओके सेंसिलता होना ज़रूरी, सेंसिलता है तो उधारवाद है उधारवादी चाहे किसी व्यक्ति से ऐसे मत हो तब भी वे उसके विचार और विश्वास रखने और व्यक्त करने का दिकाल का पक्ष लेता है अब उधारवादी के सबसे बड़ी अच्छी पैचान यह है कि वो अगर किसी के विचारों से ऐसे मत है आज यह से मुझे पता है कि वो व्यक्ति मेरे विचारों के खिलाफ ही बोलेगा पर अगर मैं उधारवादी हूँ तो मैं फिर भी कहूँगा कि नहीं सब बोलने तो उसके जो भी विचार है वो विचार उसको रखने दो कि पता है कि वो मेरा विरोधी है उसके बावजुद भी आप उसको बोलने के आजादी दे रहे हो तो ये उदारवाद है लेकिन उदारवाद इतना भर नहीं है और नहीं उदारवाद एक मातर आधुनिक विचारधारा है जो सहिंशुता का समर्तन करती है उदारवाद सिर्फ इतना सा नहीं है जो अब भी हमने पढ़ा यह सिर्फ एक ऐसी आधुनिक विचारधारा नहीं है जो सहिंशुता को समर्तन करती हो जो टोल्रेंट का समर्तन करती हो कहां टोल्रेंट करते रहो उसने कुछ बला, कोई भात ने? कोई भात ने, कोई भात है, ट्रोलरेंट कर रहे है चल वो चलें दो, हम उदार है, हम उदार है, हम सेहन करते रहेंगे, करते रहेंगे ऐसे भी तो आदुनिक उदारवाद की विश्रषता यह है उनके लिए इन इकायों का महत्व तभी है जो व्यक्ति ने महत्व दे तो यहाँ पर उदारवादने क्या तरह कि परिवार, समाज, समुदाय जैसी सारी इकायों को कोई महत्व नहीं माना उन्होंने सबसे जादे जो महत्व माना है वो कि इसको व्यक्ति को कि एक व्यक्ति, व्यक्ति क्या चाता है, व्यक्ति क्या सोचता है, व्यक्ति क्या विचार है, उन विचारों को उसको जीने की आजादी होनी चीए, उन विचारों करने से उसको जीने की आजादी होनी चीए, ये सब तभी महत्व है, तब व्यक्ति उनको महत्व दे, ये व्य इसके तस्विर दिखाई गई है उधारन के लिए उधारवादी कहेंगे कि किसी से विवा करने का निन्य व्यक्ति को लेना चाहिए परिवार जाती है समुधाय को नहीं तो अब उधारन के लिए उधारवादी कहते है कि विवा करने का जो निन्य न आप परिवार को जाती ही, समुधाय को लेना चाहिए, किसी व्यक्तिगत को लेना चाहिए, पर तु देखो बच्चो, परिवार में जब हमारे बड़े, जो हमारे माता-पिता हैं, दादाजी दादी जी हैं, वो जब रिष्टा देखते हैं, वो हमारे लिए बहुत कुछ दे या नहीं है, family का जो status है वो भी देखते हैं, कि देखो, यह कहा जाता है भारतिय संस्कृति में, कि रिष्टेदारी हमेशा बरावरी में ही करनी चाहिए, ठीक है, नहीं तो उससे अगर कोई ज्यादा हाई-फाई होगा तो फिर आप हमेशा दब करके message करते हो, तो बरावरी क हैं, या नहीं है, बच्ची आगे पढ़ना चाहती है, या नहीं पढ़ना चाहती है, क्या करना चाहती है, क्या करना चाहती है, क्या नहीं करना चाहती है, और कोई जैसा मुझे देखना आगा, तो बहुत कुछ देखते हैं, बहुत कुछ देखते हैं, और यही कारण है कि भारती संस्कृति में जो शादी है वो लंबे समय तक चलती है बहुत rare of the rarest cases में divorces होते हैं आप विदेशी संस्कृति को देखिए वहाँ पर 40-45-45-45-45 उमर में जाकर रहे हैं दूसरी सादी कर रहे हैं तीस सादी कर रहे हैं ऐसा नहीं है यहाँ पर परिवार की संतुष्ट क्योंकि परिवार एक चीज देखर के नहीं सब कुछ देखर के फिर शादी करता है क्योंकि हमारे भारत में कहा जाता है कि शादी कोई ऐसे खिलोने का खेल नहीं है कि कर दीए फिर तोट जैएंगी कर दी चुशा है तो शाट जन्मों कर रिष्टा मजबूत बनना चाहिए तो ये उधारवादियों का मानना है कि वेक्तियों खुद को चुनना चाहिए विवार किसे करें ठीक भी कुछ हत्तक इनका भी ठीक है पर तुछ थोड़ा सा मेरा ऐसा मानना है परिवार की सेमत ही जरूर यह उदारवादी व्यक्तिकत संतंतरता को समानता जैसे अन्य मुल्यों से भी अधिक विरेता देते हैं तो उदारवादी संतंतरता को पहले रखते हैं और फिर समानता को रखते हैं वो मानते हैं पहले आजादी दी जाएगी तो अटोमेटिकली समानता आ जाएगी वे आम तोर पर राजनेतिक सत्ता को भी संदे की नजर से देखते हैं और जो राजनेतिक सत्ता होते हैं उसको भी संदे की नजर से देखते हैं कि यह कहीं व्यक्ति की संतंतरा घानन तो नहीं कर रही है एतियासिक रूप से उदारवाद ने मुक्त वाजार और राज्य की न्यूनतम भूमिगा का पक्ष लिया है अगर हम उदारवाद की बात करें तो क्या बात करते हैं मुक्त वाजार ये उदारवाद, पुन्जी वाद ये जो विचारता रहे हैं न बचुछो ये कही ना कही थोड़ सी economics से भी जोड़ी हुए, मुक्त बाजार, free trade, इसमें क्या कहा गया, कि विया, एक देश, दूसरे देशों से मुक्त व्यापार करें, वो देश अपना सामान यहां पर बेजें, हमारा देश वहां पर बेजें, हम उस देश के सामान पर किसी परकार का ज्यादा tax नहीं लगाए, वो हमारे पर ज्यादा tax नहीं लगाए, ये क्या होना चीए, मुक्त बाजार होना चीए, और उसके सासाथ, राज्ये की नियुनतम भूमिका, मतलब सरकार की कम से कम भूमिका होनी चीए, और प्राइवेट सेक्टर को ज्यादा छूट होनी चीए मतलब ऐसा नहों कि हर काम सरकार कर रहे हैं यह भी सरकार कर ले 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 नहीं प्राइवेट वाले को ज्यादा छूट होनी चीए सरकार बस थोर सा कंट्रोल करने का काम करें बाकि सरकार की कम से कम भूमिका होनी चीए और ऐसी विवस्ताओं को हम लोग क्या कहते हैं, पुन्जीवादी विवस्ता कहते हैं, या पुन्जीवाद कहते हैं, हाला कि अब वे कल्यानकारी राज्य की भूमिका को स्विकार करते हैं, और मानते हैं कि सामाजिक और आर्तिका समानताओं को कम करने वाले उपायों की तो जो उधारवादी लोग हैं वो पहले ऐसा मानते थे कि राज्य जो सरकार है उसके कम से कब भूमिका हो नीची परन्तु अब वो ऐसा भी मानने लगे हैं कि कल्यांकारी राज्य की भूमिका को सिविका करते हैं मतलब सरकार को कल्यान कारी काम करने की छूड़ दी जाती है 1929 में बेटा महामंदी आये थी पुरी दुनिया में और 1929 के बाद 33 तक वो महामंदी चली उसके बाद दुनिया ने ये सबक सीख लिया था कि बेख मुझी बाद परफेक्ट मोडल नहीं वहाँ पर सरकार का हस्तक्षेप होना जरूरी है सरकार जादा से जादा हस्तक्षेप तो ना करे पर इतना तो करेगी जिससे की बैलेंस बना करके रख सके तो उधारवादियों ने मान लिया कि हाँ साब सरकार का हस्तक्षेप जरूरी है और जो आसमानता है जो आर्थिक आसमानता है उनको दूर कोई कर सकती है तो सरकार कर सकती है और उसके लिए सरकार का अस्तक्षेप होना, सरकार का इंटरिफेर होना बड़ा ही आवशक होता है तो इसी के साथ आज का जो हमारा lecture है वो भी complete होता है आपको कोई भी डाउट हो तो वो आप मुझे comment box में बता दीजीगा और आज का lecture कैसा लगा वो भी बताइएगा और संतंतर्ता आपको समझ में आ रही है या नहीं आ रही है वो भी बताइएगा और आप तया रही है और ओर लोगों को संतंतर्ता बताने के लिए कि जब भी कहीं संतंतता की बात उठे आप समझा सको कि देखो वह यह संतंतता है और यह नहीं है और आपको अपने चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब तो करते रहना है और आगे बढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, मिलेंगे नेक्स लेक्चर में तब तक के लिए, थैंकिस वामच, जै हिंद, जै हाद